देखिए, Disability pension का जो निर्णय है, जो कैलकुलेशन है, वो डिपेंड करता है दो चीजों के ऊपर। ध्यान रखिएगा, दो चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। सबसे पहला जो चीजें हैं वो है आपका परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी, आपका कितना परसेंटेज डिसेबिलिटी आपका जो मेडिकल बोर्ड है, डॉक्टर ने, मेडिकल बोर्ड ने आपको कितना, कितने परसेंटेज डिसेबिलिटी दिया हुआ है, नंबर वन। कंडीशन नंबर टू कि आपका डिसेबिलिटी किस वजह से हुआ है, यानी कि आपका डिसेबिलिटी एग्रीवेटेड या एट्रीब्यूटेबल। आप सोच रहे हैं ये एट्रीब्यूटेबल एंड एग्रीवेटेड ये कौन सा वाला है। देखिए, एग्रीवेटेड वो है जैसे कि आपका ब्रोंकियल अस्थमा हो गया या फिर आपको हाइपरटेंशन का बीमारी हो गया। ये क्या हुआ, फौज का स्ट्रेस एंड स्ट्रेन के वजह से हुआ है। ये बीमारी किसी एक दिन बक्सा उठाने गए तो आपको नहीं हुआ, मेस वर्किंग गए, राशन लाने गए, इस वजह से आपका नहीं हुआ। यानी कि डायरेक्ट किसी एक्टिविटी के ऊपर आप इसको रिलेट नहीं कर सकते हैं। ये आपका एंटायर जो सर्विस है, जो सर्विस कंडीशन है, उस वजह से हुआ है। तो ये हो गया एग्रीवेटेड। अब दूसरा है एट्रीब्यूटेबल। एट्रीब्यूटेबल क्या है, जैसे मान लीजिए आप एक्सरसाइज में जा रहे हैं, आपको सामान आप लोड कर रहे हैं, गाड़ी में लोड करते समय एक बक्सा आपका पैर में गिर गया, भगवान ना करे कभी किसी को ऐसा ना हो, तो आपको इस वजह से पैर में फ्रैक्चर हो गया। तो क्या होता है, ये डायरेक्टली देखिए जो डिसेबिलिटी हुआ आपका फ्रैक्चर हो गया, ये डिसेबिलिटी है, ये डायरेक्टली एक रीजन डायरेक्ट आप रिलेट कर सकते हैं। तो इस केस में ये जो डिसेबिलिटी है वो एट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस। ज्यादातर जो एक्सीडेंट, किसी इंसिडेंट का वजह से जिनको डिसेबिलिटी हुआ है ड्यूटी का दौरान, तो ये जो है एट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस माना जाता है। आप छुट्टी में है, कैजुअल लीव में है, आपको कुछ हो गया, वो भी एट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस कभी कभी माना जाता है। वो डिपेंड करता है जो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी है वो क्या डिसाइड करते हैं। कम से कम एग्रीवेटेड तो होना ही चाहिए। पर एएल में अगर होता है तो ये एक फौज का रूल है, आप एनुअल लीव में हैं तो उस कंडीशन में जब आप छुट्टी से वापस आ रहे थे और जब छुट्टी जा रहे थे, ये दोनों ही ड्यूटी में काउंट है। और इस केस में आपका अगर कोई एक्सीडेंट हो जाता है तो वो भी aggravated by military service count होगा। यानी कि आपका जो डिसेबिलिटी है या तो वो एट्रीब्यूटेबल या फिर एग्रीवेटेड, ये दोनों में से एक होना चाहिए। अगर ऐसे है तो आपका कंडीशन नंबर टू आप फुलफिल करते हैं। तो ये दोनों कंडीशन जो मैंने बताया, फर्स्ट कंडीशन है कि आपका डिसेबिलिटी का परसेंटेज वो ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा होना चाहिए, और सेकंड कंडीशन है।
कि आपका तो ये दोनों कंडीशन अगर फुलफिल करते हैं तो आपको Disability pension मिलेगा। अब कितना मिलेगा, देखिए इसका जो कैलकुलेशन है बहुत सिंपल सा है। अभी देखिए जो सेवन सीपीसी का बात कर रहा हूं, अभी का जो सिस्टम है अभी ग्रेड पे सिस्टम नहीं है, सीधा सीधा पे मैट्रिक्स में पे लेवल में अपना जितना आपका बेसिक पे है वो ले लीजिए। मान लीजिए आपका बेसिक पे है 45,000, अब आपका एमएसपी है 5,200, 50,200, और क्या है, और आपका क्लास पे है मान लीजिए 800 रुपया, तो कितना हो गया टोटल तीनों मिला करके 51,000 हो गया। अब आपका जो Disability pension होगा वो कैसा होगा, देखिए अगर आप 100% डिसेबल है तो आपका डिसेबिलिटी कितना होगा, 51,000 इंटू थर्टी बाई हंड्रेड, यानी कि 30% जितना आपका एमोलूमेंट्स, ये जो टोटल तीनों चीजों का जो मैंने टोटल बताया, किसी सर्विस में जैसे airforce वगैरह में है वहां पे गुड सर्विस पे भी बनाया जाता है और भी कई सारे पे हो सकता है। जो भी pension के लिए जो पे जो एक्यूमुलेट होता है, जिस पे के ऊपर आपका pension बन रहा है वो है एमोलूमेंट्स। उस एमोलूमेंट्स का 30% यानी कि 51,000 का 30%, ये जो अमाउंट होगा लगभग
पंद्रह हजार तीन सौ के आसपास आ रहे हैं।
तो ये, ये जो है अमाउंट ये हो गया आपका 100% डिसेबिलिटी। अब मान लीजिए बोर्ड आपको 20% डिसेबिलिटी दिया हुआ है। एक टर्म और है, ये आपको ध्यान में रखना होगा, यह है ब्रॉड बैंडिंग। ब्रॉड बैंडिंग ये है आपका डिसेबिलिटी 20 से लेकर के अगर 49% तक बीच में है, 21 हो, 30 हो, 40 हो, 49 हो, तो आपका ये माना जाएगा 50%। 20 से लेकर के 49% का अगर डिसेबिलिटी है वो माना जाता है 50%। तो मान लीजिए आपको 20% दिया हुआ है, तो आपका सीधा सीधा आपका ब्रॉड बैंडिंग कितना हो गया आपका डिसेबिलिटी 50%। तो हमने क्या बताया था कि 100% डिसेबिलिटी अगर आपका है तो आपको कितना मिलेगा,
पंद्रह हजार तीन सौ का।
तो अगर आपका 50% डिसेबिलिटी है तो कितना मिलेगा, उसका हाफ मिलेगा। बहुत सिंपल सा आपका Disability pension है। बहुत लोगों का ये डाउट था कि सेवन सीपीसी में जो Disability pension रिवाइज हुआ था और स्लैब बेस्ड हुआ था। हाँ, आपने बिल्कुल सही देखा या पढ़ा होगा, ये हुआ था, रिकमेंडेशन था सेवन सीपीसी का, बट सितंबर 5 सितंबर 2017 का लेटर है, आप देख लीजिएगा। उसमें फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्पष्ट कर दिया कि वो जो स्लैब बेस्ड जो था सिस्टम, ऐसे कुछ भी नहीं होगा। सिंपली आपका जो पहले का जो सिस्टम था, यानी कि 30% का जो हिसाब है, जो कैलकुलेशन था, उसी को 2.57 मल्टीप्लिकेशन फैक्टर से गुना करके आपका वर्तमान जो Disability pension काउंटिंग किया जाएगा। यानी कि स्लैब बेस्ड जो Disability pension है वो लागू नहीं हुआ।
वेरी सिंपली आपका 30 परसेंट ऑफ बेसिक पे यह है 100 परसेंट डिसेबिलिटी। तो उम्मीद है कि अब ये क्लियर हो गया। देखिए इस बारे में मेरा दो तीन वीडियो है।